हलो बड़ीज, तो आज के इस पोड़कास्ट में हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं चैप्टर टू बायलाजिकल क्लासिफिकेशन के अगले टॉपिक, किंडम फंजाई को फंजाई एक यूनिक किंडम है हेट्रोट्रॉफिक और्गिनिस्म का यहाँ पर जितने भी मेंबर हैं सभी में सेलवाल पाई जाती है जो काइटिन की बनी होती है और सभी हेट्रोट्रॉफिक नेचर के होते है इनकी जो मार्फालिज और हैबिटेट है उसमें बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी पाई जाती है अगर हम फंजाई की बात करें तो जब ब्रेट खराब हो जाती है ब्रेट पर आपने देखा होगा ना वो ब्लैक ब्लैक सा फंगस लग जाता है तो ये एक्चुली फंजाई की वज़े से होता है जिसको हम लोग राइजोपस के नाम से जानते हैं ब्रेट मॉल्ड भी से कहा जाता है जो मशरूम हम लोग खाते हैं ये भी फंजाई ही है इसे अगेरिकस के नाम से जाना जाता है साथ यशा जो टूर्ड स्टूल होते हैं ये भी फंजाई होते हैं सरसो की पतियों के उपर जो white spot दिखाई देते हैं वो parasitic fungus की वज़े से होते हैं एक्जामे पूछा जाएगा white spots seen on mustard leaves are due to आप cancer होगा parasitic fungus कुछ फंजाई unicellular भी होते हैं इसका यूज ब्रेड और बियर को बनाने के लिए किया जाता है इस्ट का जो scientific name है ये सैक्रोमाइसिस सेरिवाइसी है जो कि ब्रेड बनाने में इसका यूज करते हैं इसलिए से बेकर्स इस्ट कहते हैं और बियर बनाने में इसका यूज करते हैं से breverseast के नाम से भी जाना जाता है कुछ फंजाई ऐसे होते हैं जो plant और animal में disease भी कौच करते हैं जैसे wheat में rust नाम की बीमारी होती है जो paxenia कौच करता है कुछ फाइदे मन भी होते हैं फंजाई जैसे penicillium antibiotic का source होता है इससे penicillin नाम के antibiotic obtain की जाती है फंजाई लगबग हर जगे पर पाया जाते हैं air, water, soil animal के ओपर, plant के ओपर यानि cosmopolitan nature के होते हैं cosmopolitan मतलब लगबग हर जगे पाया जाना इनको grow करने के लिए warm और humid condition की requirement होती है और इसलिए खाने को खराब होने से बचाने के लिए हम उसे refrigerator यानि fridge के अंदर रखते हैं योई fridge में condition कैसी है fridge में condition cool है और इनको grow करने के लिए warm condition चाहिए तो इसलिए खाने को bacterial और fungal infection से खराब होने से बचाने के लिए उसे refrigerator में place किया जाता है clear? अब अगर east का exception छोड़ दिया जाए east unicellular fungus है इसके लावा जितने ही फंजाई होते हैं multicellular होते हैं, filamentous होते हैं east के लावा बाकी सबकी जो सारे फंजाई जो होते हैं, उनकी body पतले, thread-like structure से बनी होती जिने हाइफी कहते हैं और हाइफी का जो network होता होता है माईसीलियम के नाम से जानते हैं कुछ हाइफी ऐसे होते हैं जिनमें multi-nucleated cytoplasm पाया जाता है इन्हें sinusitic हाइफी कहते हैं sinusitic हाइफी आपको मिलेगा phicomycet class के अंदर बाकी जो फंजाई होते हैं उनमें septate हाइफी पाया जाते हैं यानि उसमें cells के बीच में cross wall या septa present होते हैं cell wall फंजाई की kaitin और polysaccharides के द्वारा बनी होती है सभी फंजाई heterotrophic nature के होते हैं और ये या तो saprophytic होंगे या parasitic होंगे या symbiotic होंगे अगर ये soluble organic matter को absorb करते हैं dead substrate से तो इन्हें saprophite कहेंगे अगर ये living plant और animal से food obtain करते हैं तो इन्हें paracite कहेंगे और ये symbiotic भी हो सकते हैं जैसे glomus नाम का एक fungus है जो कि mycorrhizal association बनाता है तो mycorrhizal जो होता है ये actually एक symbiotic association है fungi का higher plant की root के साथ में जैसे pinus के साथ में eucalyptus के साथ में fungus association करता है इसी तरह से तो lycans और mycorrhizal के cases में जो फंजाई होते हैं symbiotic association करके food को obtain करते हैं reproduction बहुत important फंजाई में reproduction तीन तरीके से होता है visitative, asexual and sexual अब तीनों के तीन तीन तरीके हैं visitative reproduction, fragmentation fission या budding से होता है asexual reproduction conidia के दोरा, sporangio spore के दोरा या जो spore के दोरा होता है और जो sexual reproduction होता है उसके लिए code है ABO ABO blood grouping आप पढ़ते हैं ABO A for asco spore B for Paisidio spore and O for O spore बो ग्यान बाबा की जै तो ABO से आप sexual spore को आसानी से याद रख सकते हैं अभी जो spore होते हैं special type की body के अंदर बनते हैं जन्हें fruiting body का आ जाता है sexual cycle में तीन step होते हैं पहला step होता है plasmo gammy दूसरा होता है karyo gammy और तीसरा होता है meiosis in gyagot plasmo gammy में दो motile या दो non motile gammy इट fuse करते हैं उनका proto plasme आपस में fusion करता है karyo gammy में दो nucleia आपस में fuse करते हैं और जाइगोट में meiosis होने से haploid spore का formation होता है asco mycet और bacidio mycet fungus में die carry of phase पाई जाती है जहां पर die carryotic stage आती है n plus n यानि एक सिल के अंदर दो nucleia होते हैं इस condition को die carry on कहा जाता है और phase को die carry of phase कहा जाता है अब mycelium की morphology के आधार पे mode of spore formation के आधार पे type of fruiting body के आधार पे इस kingdom को चार class में divide किया गया है class 1 है fungi का phycomycets class 2 is the ascomycets class 3 is the bacidiomycet and class 4 is the deuteromycets phycomycets के अगर बात करें तो इसके जो member होते हैं aquatic habitats में होस तकते हैं decaying wood यानि सडी गरी लकडियों के उपर पाय जाते है moistent damp places पे जो थंडी नम 6000 जगे होती है गीली जगे होती है या फिर obligate parasite की रूप में plant के उपर होते है इनका mycelium a septate है sinusitic होता बाकी तीनो ही class में septate mycelium होता है यहाँ पर a septate है धिहान रखिए के वल फाइको mycelium में a sexual production जो इस्पोर से होता है या a planosport से होता है जो spore motile होते है a planosport non motile होते है spore endogenously produce होते हैं दोनों spore जो spore और a planosport endogenously produce होते हैं sporengium के अंदर अब यहाँ पर जब gamete का fusion होता है sexual reproduction के समय तो gyagospore बनता है और जो gamete होते हैं जो आपस में fusion करते हैं अगर उनकी बनावाट एक जैसी similar है morphology में तो इसे iso gamus कहते हैं और dissimilar है तो इसे anisogamous या o gamus कहते हैं अब iso gamus, anisogamous, o gamus के बारे में अगले चेप्टर में हम algae में discuss करने वाले हैं clear? आपको example की बात के तो तीन example याद करने हैं राम कोट से R for rhizopus A for the albugo and M for the mucar बो ग्यान बाबा की जै अब rhizopus जो है उसे bread model कहा जाता है albugo की बात करें तो albugo जो है वो parasitic fungi mustard के ओपर पहले ही मैंने आपको बताया था कि white spot seen on mustard lips is due to the parasitic fungus वो albugo ही actually second class पर चलते है ascomycid इन्हे commonly sac fungi कहते है phycomycid को algal fungi कहा जाता है क्योंकि algae की तरह ही phycomycid के member में भी joyspor और aplenospor पाया जाते है clear? अब ascomycid के ज़्यादा तर member multicellular होते हैं जैसे penicillium हो गया लेकिन rarely unicellular जैसे east sacromysis की बात करें यह saprophytic हो सकते हैं decomposure हो सकते हैं parasitic हो सकते हैं coprophilus हो सकते हैं coprophilus उन्हें कहते हैं जो dung यानि गोबर के उपर क्रो करने वाले fungus होते हैं mycelium मैंने पहले ही बताया था कि phycomycid को छोड़के बागी तीनों ही क्लास में mycelium branched और septate होता है a sexual spore यहाँ पर conidia है जो की exogenously बनते हैं conidio 4 नाम के mycelium के उपर conidia germinate करके mycelium को produce करते हैं sexual spore यहाँ पर asco spore होते क्योंकि ascomycid के पारे माँ पढ़ रहे हैं clear है बात अब जो asco spore है यह endogenously produce होते हैं sac like structure के अंदर जिन्हें ascus के नाम से जाना जाता है अब आप ध्यान दीजेगा conidia exogenous हो गए asco spore जो होते हैं वो endogenous हो गए joyspore endogenous है eplanospore endogenous है asco spore भी endogenous है clear अब जो ascus होते हैं इनका जो arrangement होता है यह fruiting body के अंदर होता fruiting body को है asco carb कहते हैं क्योंकि ascomycid है तो asco carb asco spore ऐसे नाम में example की बात करें तो aspergillus, claviceps, neurospora हो गया moral enterfels हो गया इसके लिए saccharomyces की बात पहले ही कर ली है यहाँ पर plant kingdom भी कहा जाता है moral और trifle जो इसके member ही edible है और काफी delicious होते हैं खाने में काफी swadist होते हैं तो यह भी ध्यान रखना है कि mushroom भी edible होता है लेकिन और basidiomycet का member है जो moral और trifle है यह edible होते हैं जो की ascomycid के member हैं class 3 पे चलते हैं basidiomycids basidiomycid के member में यह soil में ग्रो करते हैं लगडी के गठे के ओपर log के ओपर ग्रो कर जाते हैं tree stump के ओपर ग्रो कर जाते हैं और साथ ही साथ ही plant bodies के अंदर रहते हैं parasite की रूप में जैसे rust टोरिस्मट fungus की बात करें वो parasitic nature के हैं mycelium branched and septate है कहां पर ascomy, basidio में यूटिरो तीनों ही classes में बुलो ग्यान बाबा की जै phycomycet में केवल sinusitic mycelium होता है accepted nature clear अब asexual spore यहां generally नहीं पाया जाते हैं लेकिन vegetative reproduction fragmentation के दौरा बहुत ही common है यहाँ पर sex organ absent होते हैं लेकिन दो vegetative cell के fusion से ठीक है दो vegetative cell के fusion से यहाँ पर plasmo gammy होती है और जो vegetative cell होती है यह different sthenia genotype से belong करती है अब जब दो cell आपस में fuse करती है vegetative cell की बात कर रहे है तो इससे di-cario phage का formation होता है और di-cario phage बनने के बाद ultimately basidium बनता है basidium के अंदर karyo gammy और meiosis होती है plasmo gammy तो पहली हो चुकी थी karyo gammy और meiosis होती ही जिससे चार basidium spore बनते है चार ध्यान रखना चाचा चार basidium spore बनेंगे अब basidium spore जो होते हैं वो exogenously produced होते हैं अब आपके spore हो गए 5 joyspore, aplenospore, conedia, escoyspore, basidium spore अब joyspore endogenous है aplenospore endogenous है, conedia exogenous है escoyspore endogenous है, basidium spore exogenous है तो 5 में confusion है तो बहुत सीधी सी बात याद कर लो कि भाईया जो conedia है और जो basidium spore है ये exogenous nature के हैं, ठीक है क्यों conedia और basidium spore आप याद कर लो, BC है न, BC जो BC है ये दोनो exogenous nature के हैं, बाकी जो बचे aplenospore, zoyspore escoyspore, ये endogenous nature के हो जाएंगे, बो गयान बाबा की जय आगे बढ़े हैं, ठीक है आगे बढ़ते हैं, अब जो basidium spore है मैंने कहा न, कि एक्सो जिनसली प्रोडियूस होते हैं basidium के ओपर और basidium जो होते हैं, ये फ्रूटिंग बॉड़ी के अंदर अरेंज होते हैं, जिनने basidium कार्प कहते हैं, आसान सी बात है, basidium mycet में basidium कार्प फ्रूटिंग बॉड़ी है उसके ओपर basidium spore का formation हो रहा है ठीक है, उधर esco mycet में esco कार्प नाम की फ्रूटिंग बॉड़ी हैं, और वहाँ पर esco spore बनते हैं, तो आसान सी बात हो गई है एक्जामपल की बात करें, तो एक्जामपल agaricus है हैं अपर जिसे commonly mushroom कहते हैं, astilego की बात करें, तो astilego जो है इसे commonly हम लोग जानते हैं किस नाम से? ismat के नाम से जानते हैं, इसी तरह से पक्षीनिया की बात के, तो पक्षीनिया को commonly rest fungus के नाम से जाना जाता है ना, इसे commonly rest fungus के नाम से हम लोग जानते हैं ठीक, आब आते है, class number 4, that is deuteromycetes, इसे imperfect fungai कहा जाता है ठीक है, क्योंकि यहाँ पर केवल asexually avasitative phase ही fungai में पाई जाती इनमें sexual reproduction नहीं पाया जाता है, और अगर मान लीजे deuteromycetes का कोई member of future में उसमें कभी sexual reproduction का पता चल जाए, तो उसे deuteromycetes से बाहर कर दिया जाएगा, और उसे सही class में भेद दिया जाएगा ठीक है, मतलब या तो उसे ascomycetes में भेज देंगे, या conidia गहा जाता है, अब ध्यान रखना conidia दो जगे मिले हैं, escomycetes में और deuteromycetes में conidia मिले हैं, clear? mycetes सेप्टेट ब्रांच जे पहले हम कई बार बात कर चुके हैं, यहाँ जो member होते हैं, उस सैप्रोफाइट होते हैं, या पैरासाइट होते हैं, और काफी ज़्यादा number member होते हैं, लिटर के लिटर का मतलब होता है, freshly fallen leaves, नई ताज ताज पत्थियां गिरी पेड़ की जमीन पे, उन्हें को लिटर गहते हैं, और यह mineral cycling में help करते हैं, बहुत important need में पूछा गया सवाल है, एक्जाम्पिल cat से आप याद करना, deuteromycet cat, c for colitotrichum, a for alternaria and t for the trichoderma, इसी trichoderma से cyclosporine निकाली जाती है, जो कि immunosuppressive agent की तरह काम करती है तो cat से आप इसको याद कर सकते हैं, deuteromycet के एक्जाम्पिल को, राम से आप याद कर सकते हैं, phicomycet के एक्जाम्पिल को, क्योंकि इन दोनों क्लास में तीन तीन एक्जाम्पिल हैं, बोलो ग्यान बाबा की जैए